देश कोरोना के दौर से उबर रहा था सर, और उस वक्त Haryana की भूमिका इस देश के लिए महत्वपूर्ण रही, लेकिन आज हम फिर से उन हालातों में हैं जैसा अभी आपने जिक्र किया कि जो हम अक्टूबर नवंबर 2020 देख रहे थे, फिर से आज हमारे सामने वो मुश्किल है, वो पेंडेमिक का दौर है। Haryana उसके लिए कितना तैयार है?
देखिए, जैसे मैं, जैसे मैंने बताया कि हम हर प्रकार की सावधानी बरतने के लिए तैयार हैं और इसमें कोई अलग प्रांत के अनुसार कोई कंपटीशन नहीं है, बल्कि सब लोगों को मिल करके और इस लड़ाई को लड़ना होगा। बीते कल ही प्रधानमंत्री जी ने देश के सभी मुख्यमंत्रियों को बुला करके वीडियो कॉन्फ्रेंस की थी और उसमें जो जो तैयारियां सब प्रदेशों की हैं सबने अपनी तैयारी बताई। विशेष तौर पर जो सात प्रदेश इसमें बहुत ज़्यादा अफेक्टेड हैं उन प्रदेशों के मुख्यमंत्रियों ने अपनी तैयारी बताई है। हम तो उसमें ग्यारहवें स्थान पर ही अभी हैं। उन सात प्रदेशों में तो ज़्यादातर जो केसेस हैं वो महाराष्ट्र है, गुजरात है, मध्य प्रदेश है, पंजाब है, इस प्रकार के जो सारे प्रदेशों की चर्चा वहाँ हुई है। लेकिन हमने भी जो निर्देश हमको मिले हैं उसको सबको हम सब कर रहे हैं। विशेष तौर पर उसमें जो टेस्टिंग है उस टेस्टिंग के ऊपर चाहे वो एंटीजन टेस्टिंग हो या एंटी पीसीआर हो, तो उस सारे को करके और जितने पॉजिटिव केसेस ध्यान में आते हैं उसको जल्दी से आइसोलेट किया जाता है और फैलाव ना हो। और ऐसा जो पॉजिटिव केस होता है उसकी भी जानकारी मिलने के बाद जो पिछले दो दिनों के अंदर उनसे जितने लोग संपर्क में आए हैं, सामान्यतः दो दिन में व्यक्ति को तीस पैंतीस लोगों के साथ संबंध बनता है, ऐसी एक एवरेज है, तो हम उसके आसपास के तीस पैंतीस लोगों का भी टेस्टिंग करते हैं और उस टेस्टिंग में यदि कोई और भी आ, पाया जाता है कोरोना पॉजिटिव तो उसको भी आइसोलेट करते हैं, उसमें घर में रखते हैं या आवश्यकता पड़ने पर उसको हॉस्पिटलाइज कर, करते हैं, वो सारी व्यवस्थाएं करते हैं।
प्रधानमंत्री जी जिस बात पर जोर दे रहे थे कि हमें टेस्टिंग ज़्यादा से ज़्यादा करनी होगी, अवेयरनेस पे ज़्यादा ध्यान देना होगा, लोगों को इन्फॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ानी होगी कि किन चीज़ों का हम ख्याल रखें। लेकिन Haryana की मैं खासकर बात करूँ तो एक वक्त जब हम कोरोना का वो दौर झेल रहे थे, बहुत सारी संख्या में मजदूर थे यहाँ पे, पलायन की, मजदूरी की समस्या हुई। अब अगर दूसरे फेज़ में हम आते हैं, मैं Lockdown की बात नहीं कर रही हूँ कि हम लोग उस तरफ उतनी उम्मीद नहीं करते कि अगर हम फिर से Lockdown की स्थिति को देखेंगे, क्योंकि सरकारें अपनी अपनी जगह मजबूती से काम कर रही हैं, तो Haryana किस दिशा में बढ़ रहा है उन मजदूरों के लिए, उन लोगों के लिए जो यहाँ से पलायन सिर्फ अपने रोजगार नहीं होने की वजह से करेंगे, किस दिशा में
नहीं करेंगे? क्योंकि इस बार हम इस कोई विशेष बात को ध्यान में रख रहे हैं। पहली बात तो मैंने कहा कि पैनिक हम नहीं फैलने देंगे और उसमें सावधानियां सावधानियां बरतने के लिए चाहे वो व्यापार है, उद्योग है, छोटी इंडस्ट्री, बड़ी इंडस्ट्री, कि वो डिस्टेंस को ज़रूर मेंटेन करें मास्क ज़रूर लगाएं, सैनिटेशन, सैनिटाइज़र का उपयोग करें। तो ऐसी चीज़ों को रखने से भी कम से कम उसको फैलाव को हम रोक सकेंगे। और यदि कोई कोरोना पॉजिटिव टेस्ट होता है तो उसका हम उचित ध्यान रखेंगे। <coughs> हमने स्कूलों के लिए ज़रूर प्रावधान किया कि जो मिडिल स्कूल तक हमारे विद्यालय हैं उनको हमने 30 अप्रैल तक अभी बंद किया है। मुझे लगता है कि ये स्थिति उस प्रकार की नहीं आएगी जैसे पिछले बार आई थी। कोई प्लान की बात, बाजार बंद करने की बात हम नहीं करेंगे। ज़्यादा ज़्यादा एक रात्रि के समय का जो जिसको कहना चाहिए रेस्ट्रिक्शंस, हाँ, और उसको मैं नाइट कर्फ्यू नहीं कहूँगा बल्कि उसको मैं कोरोना कर्फ्यू कहूँगा।
वो करना, <laughs> वो ज़्यादा मुझे लगता है ज़्यादा लोगों को समझ आएगा,
तो हाँ, तो जहाँ जहाँ कोरोना ज़्यादा फैल रहा है उन स्थान विशेष के ऊपर अगर रात्रि की मूवमेंट को थोड़ा रोकना पड़ेगा तो रोकेंगे, क्योंकि रात को भी कई स्थानों के ऊपर जो बड़े शहर हैं वहाँ गैदरिंग्स बहुत होती हैं, विवाह शादी की गैदरिंग्स हैं, पार्टीज करते हैं लोग, खास करके हमारा गुरुग्राम जो है उससे बहुत एक प्रकार से प्रभावित है।
प्रभावित है।
हाँ, तो गुरुग्राम जैसे स्थानों के ऊपर इसको कंट्रोल हमको करना पड़ेगा और इसका मानस भी सबको बना के रखना चाहिए, क्योंकि आ,
हम हम पहले से ज़्यादा कैजुअल हो गए हैं।
हाँ, नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए।
प्रधानमंत्री जी ने भी यही चिंता जताई थी कि हम पहले से ज़्यादा कैजुअल हो गए हैं, अब हम उसको कोरोना को कोरोना की तरह बहुत सोच नहीं रहे हैं।
हाँ,
शायद इस वजह से ये नाइट कर्फ्यूज़ या आपकी भाषा में कोरोना कर्फ्यूज।
जान है तो जहान है।
<laughs>
अगर हम सुरक्षित रहेंगे तो फिर बाकी सारे काम आगे हो जाएंगे, पार्टियां भी हो जाएंगी, सब कुछ हो जाएगा। लेकिन अगर हमारे जीवन को खतरा पड़ गया तो फिर बाकी चीज़ें सब निकल जाएंगे हाथ से।